अस्सलाम welcome to shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज 10 मई 2021 इंग्लैंड की ताज़ा तरीन खबरें लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुए हैं। शामिल करेंगे खबरों को। इंग्लैंड ने अब किन को किया डिपोर्ट, नया सिलसिला शुरू। इंग्लैंड तारकीन वतन की आमद, प्रीति पटेल को बड़े अदारे की वार्निंग। इंग्लैंड स्कॉटलैंड रेफरेंडम, क्या इलीगल इमिग्रेंट्स के लीगल चांस मुमकिन? तारकीन वतन को तेज़ी से शहरियत जारी, नया फैसला, अच्छी खबर। इन तमाम खबरों की तफसीलात जानने के लिए आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा और वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। और अगर आप में से हमारे चैनल पर कोई न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं आज की अहम तीन खबरों की जानिब। आज की पहली खबर को शामिल करेंगे, इंग्लैंड ने अब किन को किया डिपोर्ट, नया सिलसिला शुरू। मोहतात रहिए, ब्रेग्जिट क्या हुआ, दुनिया ही बदल गई और यूके में काम की खातिर जाने वाले आठ स्पेनिश बाशिंदों को पेपर्स के बगैर जाने पर ब्रेडफोर्ड शहर के इमिग्रेशन के डिपोर्ट सेंटर में बंद कर दिया गया है। पकड़े जाने वाले अफराद में काम के ज़िम्मे में रेगुलेटरी कागजात का प्रोसेस पूरा नहीं किया गया था। इनके बारे में वजाहत की गई है कि पकड़े गए लोगों में से किसी ने कोई जुर्म नहीं किया था, मगर इंतज़ामिया ने कहा है कि स्पेनिश बाशिंदों के बारे में के काम के ज़िम्मे में नए कवानीन का इंकशाफ उस वक्त हुआ जब जब वॉलेंसिया से ताल्लुक़ रखने वाली एक खातून पकड़ी गई जो काम के लिए इंग्लैंड गई थी और उसके पास काम का वीज़ा नहीं था। हालांकि ये खातून ब्रेग्जिट से पहले यूके में काम कर चुकी थी। नए कवानीन के मुताबिक आप इंग्लैंड में काम करने के लिए वीज़ा लेना ज़रूरी होगा और ज़ेर हिरासत लोग ज़रूरी दफ्तरी कार्रवाई के बाद चंद दिनों के बाद उनको उनके वतन में वापस कर दिया जाएगा, यानी कि उनको वहां से डिपोर्ट कर दिया जाएगा। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब, जो कि इंग्लैंड तारकीन वतन की आमद और प्रीति पटेल को बड़े अदारे की वार्निंग। इंग्लैंड होम ऑफिस और प्रीति पटेल की सख्तियों के बावजूद अभी तक तारकीन वतन का इंग्लिश चैनल को अबूर करके आने का सिलसिला नहीं रुक सका और कल के दिन छोटी कश्तियों में मज़ीद 49 तारकीन वतन इंग्लिश चैनल को अबूर करके बरतानिया में पहुंचने में कामयाब हो चुके हैं। दूसरी जानिब यूके होम ऑफिस और यूके की होम सेक्रेटरी को काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है और उनको अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से एक बार फिर से वार्निंग जारी की गई है, क्योंकि वो जो नए कवानीन इमिग्रेंट्स असाइलम सीकर्स के लिए लेकर आ रही हैं, इस जानिब से को काफ़ी ज़्यादा वार्निंग और अब तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, क्योंकि उनके कवानीन की कोई भी हमायत नहीं कर रहा है। और इसी हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा ने काफ़ी ज़्यादा खबरदार किया है प्रीति पटेल को, होम ऑफिस को, जो अक़वाम मुत्तहिदा की रिफ्यूजी एजेंसी है, उन्होंने भी काफ़ी तनकीद की प्रीति पटेल के नए कवानीन की और उनका कहना था कि ये जो नए कानून है ये इंटरनेशनल लॉ के ख़िलाफ़ हैं जो वो असाइलम सीकर्स के लिए कर रही हैं और ये ह्यूमन राइट्स के ख़िलाफ़ भी हैं। दूसरी जानिब यूरोपीय यूनियन के काफ़ी ममालिक ने भी इंग्लैंड के इन कवानीन के ख़िलाफ़ काफ़ी सख्त रद्द अमल को ज़ाहिर किया है, क्योंकि होम ऑफिस और प्रीति पटेल का कहना है कि जो असाइलम सीकर सेफ ममालिक से आए हुए हैं तो उनको वापस उन ममालिक में भेजा जाएगा। अब अक़वाम मुत्तहिदा की रिफ्यूजी एजेंसी ने बाकायदा तौर पर फिर से एक बार वार्निंग जारी की है इंग्लैंड को और दूसरी जानिब जो अक़वाम मुत्तहिदा की यूके की जो सरबराह हैं उन्होंने भी इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा तनकीद की है और उनका भी यही कहना था कि यूके होम ऑफिस इस तरह के रूल्स और कवानीन रहा है जो कि बिल्कुल भी कानून के मुताबिक नहीं है। इसलिए एक बार उन्होंने वार्निंग जारी करते हुए इन तमाम कवानीन के हवाले से यूके होम ऑफिस और प्रीति पटेल को ख़बरदार कर दिया है। इंग्लैंड स्कॉटलैंड रेफरेंडम, क्या इलीगल इमिग्रेंट्स के लीगल चांस मुमकिन? जैसा कि स्कॉटलैंड में फर्स्ट मिनिस्टर निकोला की जीत के बाद बरतानिया के लिए मुश्किल सूरत हाल पैदा हो गई है। बरतानिया के वज़ीर आज़म ने एक बार फिर स्कॉटलैंड के तमाम लीडरों से कहा है कि ये वक्त आज़ादी के रेफरेंडम का नहीं बल्कि मिलकर कोरोना बुहरान से निकलने का है। जबकि स्कॉटलैंड की पहली वज़ीर का कहना है कि अगर ये मामला अदालत में जाता है तो ये बरतानिया की जमहूरियत के लिए अच्छा नहीं होगा। इनका कहना था कि वो आज़ादी के रेफरेंडम के लिए कानून साजी करेंगे। इसके अलावा स्कॉटलैंड की एसएनपी जमात वाज़ेह रहे कि इलीगल इमिग्रेंट के हक़ में है और जैसा कि वो इलेक्शन से पहले भी कहते रहे हैं कि उनको वर्कर्स की शॉर्टेज का सामना है और वो ये शॉर्टेज इलीगल इमिग्रेंट्स को अमनेस्टी यानी लीगल करने की सूरत में पूरी करना चाहते हैं। तो अब स्कॉटलैंड की एसएनपी जमात काफ़ी अच्छी वोटिंग के साथ जीत चुकी है, तो अब नेक्स्ट वो क्या करते हैं वो चंद दिनों में पता चल जाएगा। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब, जो कि तारकीन वतन को तेज़ी से शहरियत जारी, नया फैसला, अच्छी खबर। जर्मनी में मुकीम तारकीन वतन के लिए अच्छी खबर है। जर्मनी की 16 रियासतों के एंटी करप्शन यानी हम आहंगी के वज़रा ने शहरियत के हवाले से अहम सिफारिश मरकज़ी हुकूमत को कर दी है, जिस पर अमल से जर्मनी में मुकीम तारकीन वतन को दूसरी नस्ल के लिए शहरियत आसान हो जाएगी। तफसीलात के मुताबिक जर्मनी की 16 रियासतों के वुज़रा बराए हम आहंगी का अहम इजलास हुआ है, जिसमें अक्सरियत राय से जर्मन शहरियत देने का अमल तेज़ और आसान बनाने की सिफारिश तैयार कर ली गई है। इजलास में मरकज़ी हुकूमत से मुतालबा किया गया है कि वो जर्मन नेशनैलिटी एक्ट में इस्लाहात लाने और शहरियत देने का अमल तेज़ और आसान बनाए। इजलास में तारकीन वतन के जर्मनी में रहने वाले बच्चों के लिए शहरियत का वक्त आठ बरस से कम करके छः बरस करने की सिफारिश की गई है। इसी तरह तारकीन वतन के ऐसे ख़ानदान जो जर्मन माशरे से हम आहंग होने के लिए खसूसी रवैये का मुजाहरा करें, इनके लिए शहरियत के लिए अप्लाई करने की मुद्दत चार बरस कम करने का मुतालबा किया गया है। अहम बात यह है कि इन सिफारिश और कॉन्फ्रेंस की मुहर्रिक अपोजिशन जमात ग्रीन पार्टी है।
अब राय आमा की जायज़ों के मुताबिक इलेक्शन जीतने के लिए अवाम की पहली पसंद है और इलेक्शन जीतने की सूरत में ग्रीन पार्टी के लिए ये इस्लाहात और तारकीन वतन को जल्द शहरियत देना आसान हो जाएगा। इजलास में मरकज़ी हुकूमत पर शहरियत देने के लिए जर्मन ज़बान पर अबूर की शर्त भी नरम करके इसे दरमियाने दर्जे के वन टेस्ट के बराबर करने की सिफारिश की गई है। इसी तरह जर्मनी में रहने वाले तारकीन के अहल खाना को फैमिली वीज़े देने का अमल भी तेज़ करने पर जोर दिया गया है ताकि तारकीन वतन अपने ख़ानदानों के साथ यकजा हो सकें। इस हवाले से ये निशानदगी भी की गई है कि गुज़श्ता बरस भी बारह हज़ार के हफ्ते के मुकाबले में सिर्फ पाँच हज़ार तीन सौ फैमिली वीज़े दिए गए हैं। थी आज की अहम खबरें जो आप लोगों के साथ शेयर की गई हैं। उम्मीद करती हूँ कि पसंद आई होंगी। फिर मिलती हूँ आप सबसे लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। थैंक यू. खुदा हाफिज़।